तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने samsung के मोबाइल में जो आपका साउंड है उसको बेस्ट क्वालिटी का सेट कर पाएंगे। लाइक अगर आप अपने मोबाइल में म्यूजिक, वीडियो या कॉल करते हैं, जो अभी उसका साउंड आए आपके लिए बेस्ट आए, जो कि साउंड की क्वालिटी सुनने की क्षमता सबके लिए अलग अलग होती है दोस्तों। तो वो आप कैसे सेट कर पाएंगे कि आपको जो साउंड सुनना है और जो आपको यूज़ करना है, जो वॉल्यूम आपके लिए बेस्ट आए दोस्तों। तो samsung के मोबाइल में एक प्री इंस्टॉल फीचर होता है जिसका नाम है adapt sound. दोस्तों इस फीचर को कैसे यूज़ करेंगे और कैसे आप अपना personalized sound कर सकते हैं samsung के मोबाइल में, या बोल सकते हैं adapt sound में, कैसे आप अपने लिए जो आपके लिए बेस्ट साउंड है उसको पर्सनलाइज कर पाएंगे और कैसे उसको सेट कर पाएंगे। दोस्तों एक एक चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों, इस फीचर को कैसे यूज़ करेंगे और कहाँ मिलने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप उसको कॉन्फ़िगर पाएंगे adapt sound फीचर को और कैसे यूज़ कर पाएंगे दोस्तों। तो मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूं और ये यहां पर लगा दूंगा, जिससे आप परफेक्टली उसको समझ पाएंगे दोस्तों। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कर लेता हूँ स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन। तो दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या है, आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। आप यहाँ पर अपने मोबाइल की सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक फीचर मिलता है जिसका नाम है साउंड एंड वाइब्रेशन करके। वहाँ जाने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलने वाला है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट का, आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे लास्ट में एक ऑप्शन मिल रहा है adapt sound का, आपको दिख रहा होगा। आप उसमें नीचे नरेशन भी पढ़ेंगे तो वहां पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है find the best sound for you and use it for call, music and video. आप चाहें तो वहां पर देख सकते हैं वो लिखा हुआ है। और यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ये ऑफ रहता है। उसके नीचे आपको तीन ये तीन सब्सक्राइब की गई हैं, या बोल सकते हैं तीन साउंड को पर्सनलाइज करके रखा हुआ है। एक जो साउंड प्रोफाइल जीरो वन दिख रहा होगा ये मैंने कॉन्फ़िगर करा था, आप भी अगर कॉन्फ़िगर करेंगे तो ऐसे ही वहां पर ऐड हो जाएगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ऑफ की। अगर यहाँ पर ऑफ करके रखेंगे तो नॉर्मल जो भी साउंड आता है सबको इक्वली सुनाई देगा। उसके बाद अगर नीचे आएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों लिखा गया है under thirty year old. Under thirty year old मतलब अगर आप तीस साल से कम हैं तो आप इसको सेट कर लीजिए। इन्होंने एक एवरेज निकाल के करा हुआ है कि तीस साल से लोगों के लिए इतना ही थोड़ा बहुत ही उनको सुनने में प्रॉब्लम होती है, बोल सकते हैं कुछ पॉइंट्स ही वो मिस करते हैं, तो वो इसके थ्रू इक्वल कर देता है, मतलब बैलेंस कर देता है। आपने देखा होगा कभी कभार कुछ सुनने में या कुछ करने में प्रॉब्लम होती है सुनने में, तो ये अगर आप इसको सेट कर देंगे और आप यूज़ करेंगे तो आपको खुद फर्क पड़ेगा कि कुछ है इसमें अंदर थर्टी। और नीचे आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है बूस्ट हाई रेंज फ्रिक्वेंसी। जो कुछ रेंज अगर फ्रिक्वेंसी की रेंज होती है, अगर आपसे मिस होती है जो थर्टी ईयर के मोस्टली यूज़र में होती है, तो उन्होंने बाय डिफॉल्ट ऐसी पर्सनलाइज कर दिया है कि कोई भी अगर तीस साल से कम है इसको यूज़ करेगा तो उसको हमेशा फ़ायदा ही होगा। उसके बाद दोस्तों नीचे दिया है तीस से साठ तक के लिए। अगर आप तीस ईयर से साठ साल के लिए हैं और उसमें बहुत सारी आपकी जो फ्रिक्वेंसी है मिस होती है, बोल सकते हैं उसमें फ्रिक्वेंसी में कभी कभार नहीं सुनाई देता, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या लिखा है, boost high and mid range frequency. जो फ्रिक्वेंसी मिड में फ्रिक्वेंसी मिस होती है ये उसको भी हाई कर देता है।
ताकि आपको इक्वल सुनाई दे। उसके बाद दोस्तों नीचे सबसे लास्ट वाला जो दिख रहा है ओवरऑल सिक्सटी ईयर ओल्ड। अगर आप सिक्सटी ईयर ओल्ड के हैं और सिक्सटी ईयर से ओल्ड, आपने देखा होगा कुछ बुजुर्ग होते हैं या कुछ अंकल होते हैं, उनको कभी कभार कुछ सुनने में प्रॉब्लम आती है, कहीं अपन को तेज़ बोलना पड़ता है, तो वो हर किसी की एज में जाके ऐसा होता है। तो आप उसका साउंड कर देंगे जिससे उनको इक्वली अच्छा सुनाई देगा और वो इजीली अपने टास्क को पूरा कर पाएंगे, लाइक म्यूज़िक सुनना, वीडियो देखना या कॉल पे किसी से बात कर पाएंगे तो अच्छी क्वालिटी पे कर पाएंगे। तो ये फीचर इसलिए होता है दोस्तों। यहाँ पर अगर आप सेटिंग पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं ये सेटिंग में दिया गया है जो लो लाइट या बोल सकते हैं लो ब्लू लाइट आपको दिख रहा होगा, ब्लू जो लाइट कलर में है वो एक्चुअल साउंड है। अगर आपने कोई भी कोई भी यूज़ नहीं करा, चाहे अंदर थर्टी अंदर सिक्सटी या अंदर थर्टी तो सिक्सटी की रेंज में अगर आपने कोई सा भी बूस्ट को यूज़ नहीं करा गया है तो आपको जितनी ब्लू रे दिख रही लाइट वाली वो आपको साउंड सुनाई देगा। और एक्स्ट्रा जो ब्लू डार्क दिख रहा है इसका मतलब ये है कि ये इन्होंने बूस्ट करा है और ये अपनी तरफ से साउंड को फास्ट कर रहे हैं या बोल सकते हैं बूस्ट कर रहे हैं ताकि आपको अच्छे सुनाई दे। ये मैंने थर्टी का सुन देखा है। अगर आप सिक्सटी पे जाएंगे, थर्टी टू सिक्सटी, और आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें कितना ज़्यादा बूस्ट हो रहा है। और ऐसे ही अगर आप सिक्सटी में जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़्यादा बूस्ट करना पड़ रहा है सिक्सटी वालों के लिए, आप देख सकते हैं। तो ये ऐसा वर्क करता है। और नीचे आपको दिया है प्रीव्यू करने के लिए। अगर आपको ये प्रीव्यू सुनना है तो अगर आप यहाँ प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पर एरर आ जाएगा, connect to headset to start. चाहे तो आप ब्लूटूथ हेडसेट इफेक्ट कर सकते हैं, लगा सकते हैं, या चाहे नॉर्मल वायर। मैं आपको वायर वाले हेडफोन से लगा के बता देता हूँ। ये लाइक मैंने ये वायर वाला हेडफोन मैंने यू यहाँ पर प्लग इन कर लिया। जैसे ही यहाँ पर प्लग इन करोगे तो आप देखोगे यहाँ पर चालू हो गया है और ये प्रीव्यू होना चालू हो जाएगा। ये अगर आप अपने हेडफोन में सुनेंगे तो आपको यहाँ पर साउंड आने लग जाएगा। यहाँ पर्सनलाइज मतलब जो कि इनने बनाया है वो है, और ओरिजिनल में मतलब जो आपको विदाउट बूस्ट सुनाई देगा वो है। तो दोनों की आपको क्वालिटी पता लग जाएगी कौन सी बेस्ट क्वालिटी और काई के लिए इसका यूज़ हो रहा है, तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद भी अगर आप चाहते हैं कुछ अपने हिसाब से आपको पर्सनलाइज करना और खुद का प्रोफाइल बनाना चाहते हैं तो लाइक जैसे कि मैंने यहाँ पर बना रखा है साउंड प्रोफाइल वन नाम से, तो आपको अपनी प्रोफाइल बनाने के लिए जाना होगा personalise your sound पे। जैसे ही यहाँ पर जाएंगे तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ नरेशन दी गई है, find the best sound for you, use use for call music and video, जो कि मैंने पहले ही बताया। और यहाँ पर उन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई है कि आपको जाना है go to quiet place, find your headphone, close our multimedia app, testing your hear eye hearing to find the best sound for you, your current personalised sound will be start. यहाँ पर उन्होंने साफ साफ ये कह दिया है कि आपको एक नॉर्मल से जगह पे जाना है या रूम में जाना है जहाँ पर कोई भी साउंड नहीं आ रहा हो, बोल सकते हैं, या बिल्कुल भी साउंड ना हो। उसके बाद आपको एक हेडफोन को ले लेना है और आपको मल्टीमीडिया अपने मतलब हेडफोन के जो बेस है वो आपको स्पीकर को अपने कान में रखना है, या फिर अगर आपने हेडफोन ब्लूटूथ वाला लगा रखा है स्पीकर वाला तो वो आपको अपने पास रखना है ताकि आपको ईजिली सुनाई दे। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे जैसे ही मैंने स्टार्ट पे क्लिक करा तो सबसे पहला ऑप्शन आ गया can you hear the beep.
अगर आपने यहाँ दोनों हेडफोन लगाने होंगे आपको, और दोनों हेडफोन लगाने के बाद आपको हल्की सी बीप सुनाई दे रही है तो आपको बिल्कुल परफेक्ट, मतलब बिल्कुल ही एक्यूरेट करना है। अगर आपको सुनाई दे रही है यस तो नहीं, अगर नहीं आ रही तो नो, जैसे मुझे नहीं आई तो नो, क्योंकि दोनों लगाऊंगा तो ही परफेक्ट आएगा। तो ऐसे कर करके आपको जितनी भी बार बीप आएगी आपको यस और नो ऐसा सुन के बिल्कुल एग्जैक्ट, बिल्कुल आप शांति से बैठ के उसको करेंगे तो आपको रियल में समझ में आएगा और आप उसको यूज़ कर पाएंगे। तो आपको ऐसे कर करके यस नो यस नो करके अपनी फ्रिक्वेंसी को सेट कर लेना है, जिससे क्या होगा आगे जाके जब आप अपने हेडफोन को यूज़ करेंगे तो आपको उसकी क्वालिटी बूस्ट मिलेगी, या बोल सकते हैं बहुत अच्छी मिलेगी, ताकि आपको सुनने में प्रॉब्लम ना हो, या बोल सकते हैं कुछ भी म्यूज़िक आपका मिस ना हो। तो आप ऐसा इसको यूज़ कर सकते हैं। आप देख रहे हैं एक एक करके आपको ऐसा ऐसा करना होगा। ये हंड्रेड परसेंट की प्रोसेस है, आपको हंड्रेड परसेंट की प्रोसेस को पूरी कंप्लीट करना होगा। तो ये मैं, मैं जल्दी जल्दी कर देता हूँ, बाकी आप उसको ईजिली सुन के करिएगा, जिससे आपका जो इफेक्ट है अच्छा आएगा, या बोल सकते हैं जो उसके वर्किंग है हेडफोन की साउंड से रिलेटेड बहुत ही अच्छी होने वाली है। तो ये मैंने फटाफट यहाँ पर हंड्रेड परसेंट कर दिया है। जैसे ही हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होगा तो ये आपसे पूछेगा prefer preferred ear for calls. अगर आप अपने मोबाइल में कॉलिंग करते हैं लेफ्ट हैंड से तो आपको लेफ्ट हैंड कर लेना है, अगर राइट से करते हैं तो आप राइट से कर दीजिए। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हो चुका है। जितने भी लाइट्स ब्लू रहे हैं वो ओरिजिनल टोन है, और बाकी जो ब्लू डार्क दिख रही है वो बूस्ट करा गया साउंड को, मतलब इतनी आपको जो आवाज़ है कम आ रही थी, इन्होंने अपनी तरफ से उसको बूस्ट करा है ताकि आपको अच्छे से सुनाई दे। तो ये होता है adapt sound, या बोल सकते हैं personalized sound, जो कि samsung के मोबाइल में प्री इंस्टॉल होता है। आपको सिर्फ उसको जाके यूज़ करना रहता है। और अगर आपको कोई भी प्रोफाइल को डिलीट करना है तो आपको उस प्रोफाइल पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ से आप डिलीट कर देंगे तो वो प्रोफाइल वहाँ से डिलीट हो जाएगी। आप देख सकते हैं ये प्रोफाइल यहाँ से डिलीट हो जाएगी। तो ये डिलीट हो चुकी है, बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ रहता है दोस्तों। और उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।